हेलो गाइस, 4x4 में corner parity कैसे solve करते हैं, इसे corner parity में क्या होता है, कि ये दो area जो होते हैं, वो सही तरीका से replace नहीं होते हैं, तो इसको हम कैसे solve कर सकते हैं, तो देखिए, जब आप कुछ में जैसे देखिए, इसमें क्या है, कि इस layer में ये दोनों तो सही जगा पर हैं, लेकिन ये दोनों सही जगा पर नहीं है, देखिए, जैसे आप मेरा orange, yellow, green है, match कर रहा है, यहाँ पर ये वाला इधर चला गया है, ये वाला इधर चला गया है, इसी को corner parity मोगते हैं, जब ऐसे cases हो, तो हमको ये दोनों जो होता है, वो front पर लाना होता है, जो दोनों एक जुसरे से displaced हो, हम जो ये algorithm लगाते हैं, उसमें logical ही मेरा क्या होता है, कि ये वाला इधर रिप्लेस होता है, ये वाला इधर और ये वाला इधर रिप्लेस होता है, इसमें कैसे लगाते है, l-u, par, u-l, u, r-u, तो देखिए, जब भी आ पाना पड़ता है, जैसे देखिए, ये वाला इधर रिप्लेस होता है, ये वाला इधर रिप्लेस होता है, बाकी सभी पीसे सही है, अगर माल लीजे, जैसे इसमें क्या होता है, कि सबसे पहले जब ये लेयर को solve करते हैं, तो हम लोग सबसे पहले देखते हैं, जैसे माल ज बश्क्राप बढ़ें, हम इसको जानना आए कि कॉर्णर प्राइटी है कि नहीं है जीसे दिखिए माली यह है उसके बार यह तीनों को हम आईवाला सेम अल्गोरिट हम अपलाई करके देखेंगे अगर तीनों सही जगा से लग गया तो वह सही है उसमें corner parity नहीं है लें कभी कभी कशेस में corner parity आ जाती है को उसके लिगे अगर पर लगा यू आर यू डैस लू आडाइस यू डैस तो देख सकते हैं किसमें एक सही जगा पर है लगी यह दोलों सही जगा पर नहीं है तो इसमें फर्मॉला है यू राज यू डैस ल यू राज यू डैस तो देखिए इसमें क्या गया यह दोनों आपोजिट जिगप हो गए अगर यह दोनों होगा तो इसको सेम फर्मूला जो अभी मैंने बता है उसी को लगाए कि इसको करना है अब देखिए यह दोनों जब अलग-अलग तरीके से ल लगाते हैं सबसे पहले मिडी लेयर करते हैं और टू कि दो बार मतला हूं इसे देखिए यह दोनों जो अन्सौर्ट है मतलब एक दूसरे के अलग-अलग जगा पर है उसको ऐसे इस फ्रेंट पर रखके एक दो आर्टू यू टू फिर आर्टू लगाते हैं एक तो आर्ट इसे माल लिजे इसमें क्या लगाते हैं सबसे पहले आर्टू लगाते हैं फिर यू तो लगाते हैं फिर आर्टू लगाते हैं सॉरी फिर इसमें यू डवलू टू लगाते हैं ऐसे आप इसमें लॉजिकली लेखे जिसमाल लेगे यह दूने इसको फ्रेंट पर रखके आर्टू यू टू फिर आर्टू लगाते हैं फिर यू डवलू टू लगाते हैं फिर यू डवलू टू लगाते हैं फिर दो लेय इस तरह से इसका कॉर्णर फेरिटी सॉल्व हो आता है अब सॉल्व होने के बाद देखिए जब यह और यह दोनों आपोजिट साइड में तो सीम वह फॉर्मॉला लगाते है लड़ाइस यू नार यू ड़ाइस यू आर देखिए इसमें आप वह फॉर्मॉला लगा सकते हैं जिसमें यह दोनों को रिप्लेस करना होता है तो मतलब यह जो दोनों है उसके दिवाब पर यह दोनों सिफ्ट हो जाएंगे मतलब यहां के आ जाएगे और फिर सेम दिस आर यू टू आडएस यू डैस और यू डैस उसके बार इसको इस तरह से रखके एक जो सॉल पीछे इसको इसको रिजब पीछे लढ़ से आर यू टू पर यूडएस यू डैस और यू डैस शिन्त आ यू डैस तो दिंगे इसके यह वाले चारों जो बनते हैं वो आएच Ita इसके इसके दूसरे फर्मॉले भोल लगाते है मिंस यह 3 को रिकलेस करने का तो उसमें कैसे कते हैं आर यू स्वारी ऐल डैस यू आर यू डैस ल यू आडस यू डैस तो देखिए इसी दा से यह पीश स्रेप्लेस होगा अब इसमिश समझ सकते हैं कि तो देखिए यह वाला पी सीधर चला जाएगा, यह वाला पी सीधर आजाएगा, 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 यह वाला पी सीधर आजा सार섯 के लिए आपको फिर यहांपे ज़िए जो जो советार नहीं से यह जो तो यह solve रहते हैं इसको छोड़के पहले युदर से लिखते हैं और देखें इसमें देखते हैं कि फ्रेंट पर है यहां दिख रहा है तो इसमें लगाएंगे इसको चार बा लगाने पर यह solve होगा फिसको मूव करेंगा जो मेरा solve जैसे माल यह solve टीस है तो इसको कोई लिख कर लेगा इस यह unsolve टीस रहेगा इसी यह unsolve टीस आगे तो रिखेंगे यह side मेरा side मेरा तो मुझे इस पर लगाना पड़ेगा इसको मूव करने के बार इसका orientation को हमेंसा फिक्स रहना है जब भी यह 4 और solve करें इसमें तो 2 solve करें इसको उसी तरह से गर्मा लिजी यह unsolve रहता तो फिर इसको लाके इसी को मूव करना यह अपनी हैंड को मूवमेंट नहीं जेना उसके बाद यहां पर से आड़ाइस डीड़ाइस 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 अज़के बाद देखिए आपका यह 4 by 4 solve हो जाएगा इस तरह से आप डीटेल में कॉर्णर परेटी को solve क करके उसके लास्ट लेयर को भी अब solve कर सकते हैं थैंक यू